चीन ने एक साथ 41 सैटेलाइट्स को स्पेस में लॉंच किया है। इस तरह उसने एक मिशन में सबसे ज्यादा सैटेलाइट लॉंच करने का नेशनल रिकॉर्ड बनाया है। चाइना ने लॉंग मार्च डॉडी रॉकेट के जरिये इन सभी सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में बेजा। शिन हुआ ने अपनी रिपोर्ट में इसकी जानकारी दी है। स्थानिय समय के मुताबिक दोपहर 1.30 बजे शांशी प्रांत में बनाये गए तायवान सैटेलाइट लॉंच सेंटर से रॉकेट ने उड़ान भरी और फिर इन सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में पह हालां कि इसके उलट चीन का कहना है कि वह स्पेस में रिसर्च और अपने एस्ट्रोनोट्स को 2030 तक चंद्रमा पर भेजने का इरादा रखता है। उसका मकसद स्पेस स्टेशन को बढ़ा करना है ताकि बाकी देशों के एस्ट्रोनोट्स को भी रिसर्च का मौका मिले।